स्टोरी की ओपनिंग होती है और हम जैना को देखते हैं जो अपने साइड में हुहान को लेटे हुए देखकर हैरान थी। एक्चुअली में जैना सू फैमिली की डॉटर है और तीन साल पहले सू फैमिली ने बस ब्राइड मनी के लिए जैना की शादी हू फैमिली के सन हान के साथ करा दी थी, क्योंकि हू फैमिली कैपिटल की सबसे रिचेस्ट फैमिली थी। और आज जैना हान से डिवोर्स की बात करने के लिए आई थी जब उसको पता चलता है कि हान वापस चाइना आ गया है, लेकिन किसी ने हान को ड्रग्स दे दिया था और नशे में हान जैना के साथ इंटीमेट होता है। जैना को बिलीव नहीं हो रहा था कि उसका हस्बैंड इतना ज़्यादा हैंडसम होगा और उसे टच करने के लिए जाती है, लेकिन हान उससे पूछता है कि वे कौन है और उसका उसके साथ नाइट स्पेंड करने का इंटेंशन क्या है। एक्चुअली में हान ने जैना को कभी देखा नहीं था और उसे लगता था कि जैना अच्छी लड़की नहीं है, क्योंकि उसकी फैमिली वालों ने पैसों के लिए उसे हू फैमिली को सेल कर दिया था, इसलिए वह जैना से डिवोर्स लेना चाहता था। और ये चीज़ जैना को पता चलता है तो वह सोच रही होती है कि तुम मुझसे क्या डिवोर्स लोगे, मैं खुद ही तुमसे डिवोर्स लेना चाहती हूँ। अब जैना जा रही होती है तो हान उसे पैसे ऑफर करता है और आज रात जो भी उनके बीच में हुआ था वह किसी को भी बताने से मना करता है। जैना को बहुत ही गुस्सा आता है, इसलिए कहती है कि मुझे तुम्हारे पैसों की ज़रूरत नहीं है और उसे खुद ही टू डॉलर्स देकर जाने लगती है और गलती से स्लिप हो जाती है, जो उसके लिए बहुत ज़्यादा एम्बेरसिंग की बात थी। हान देखता है कि जैना का फर्स्ट टाइम है क्योंकि बेड पे ब्लड स्टेन लगा हुआ था और उसे रूम में कॉल गर्ल का बिजनेस कार्ड मिलता है और उसे लगता है कि वह जैना का है और वह मिसअंडरस्टूड कर लेता है कि जैना एक कॉल गर्ल है और अपने सेक्रेटरी से उसके बारे में प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने को बोलता है। अब पता चलता है कि हान को ड्रग्स देने वाली जैना की खुद की मदर थी ताकि हू फैमिली से और पैसे ऐड सके और अपने निकम्मे बेटे को उन्होंने सर पे चढ़ा रखा था जो हमेशा गैम्बलिंग में लगा रहता था और उसके गैम्बलिंग डेट्स को पे करने के लिए वे जैना का यूज कर रही थी। अब जैना के पास उसकी मदर इन लॉ यानी हान की मदर की कॉल आती है और वह भी उसको पसंद नहीं करती थी क्योंकि उनको लगता था कि उसने पैसों के लिए उनके बेटे से शादी की है, इसलिए वह जल्द से जल्द हान से डिवोर्स लेने की धमकी देती हैं। जैना एक्चुअली में एक डॉक्टर होती है और एक चाइनीज मेडिसिन प्रोजेक्ट पर रिसर्च कर रही थी जहां टेक्नोलॉजी के थ्रू लोगों को बेटर मसाज और बोन मसल्स के रिपेयर में हेल्प कर सकता था, लेकिन हॉस्पिटल उसे और फंड देने से मना कर देती है, इसीलिए उसका सीनियर यान उसे इन्वेस्टर से बात करने को बोलता है जो उसके प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर सके। यान को पता था कि जैना काफ़ी टैलेंटेड है, इसलिए कोई ना कोई उसे इन्वेस्टर मिल ही जाएगा, इसलिए कहता है कि शाम तक वह उसको इन्वेस्टर की डिटेल सेंड कर देगा। अब जैना इन्वेस्टर से मिलने आती है तो देखती है कि हान उसका इन्वेस्टर है। अब जैना को पता था कि हान अपनी वाइफ से बहुत ही ज़्यादा नफरत करता है और अगर उसे उसकी आइडेंटिटी के बारे में पता चल गया तो वह इन्वेस्टमेंट करने से मना कर देगा, इसलिए प्रोजेक्ट के चक्कर में वे अपनी आइडेंटिटी को हाइड करने का डिसाइड करती है। हान पूछता है कि वह यहाँ पे किस लिए आई है और जैना अपना नाम बताती है और कहती है कि वह उनके साथ कॉपरेशन करना चाहती है। अब हान को लगता है कि वह एक कॉल गर्ल है और जब जैना अपने प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कशन करने लगती है तो हान को लगता है कि वह अपनी सर्विस के बारे में बात कर रही है, इसलिए बोलता है कि तुम्हें शर्म नहीं आती है, ऐसे पब्लिकली सेल करने की बात कर रही हो।
जैना बोलती है कि अगर आपको ऐसे प्रॉब्लम है तो हम एक प्राइवेट क्लब हाउस या होटल बुक कर सकते हैं। और ये सुनकर हान को और ज़्यादा गुस्सा आता है और बोलता है कि पहले के पैसे इनफ नहीं थे जो तुमने मेरे दोस्त जियांग चैन को भी ढूंढ लिया। जैना को तो कुछ आइडिया ही नहीं था, इसलिए बोलती है कि उसे इस फील्ड में पाँच सालों का एक्सपीरियंस है, इसलिए वह उसके काम से पक्का सेटिस्फाई होंगे। हान पूछता है कि इसका मतलब तुम्हारा फर्स्ट टाइम नहीं था, और जैना को लगता है कि वह उसके काम के बारे में पूछ रहा है, इसलिए बोलती है ऑफकोर्स नहीं, मैं अपने काम में एक्सपर्ट हूँ। हान कहने लगता है कि तुम्हें शर्म नाम की चीज़ नहीं है क्या, और जैना को बहुत ही बुरा लगता है और इसी कारण दोनों में मिसअंडरस्टैंडिंग के चक्कर में आर्गुमेंट्स होने लगता है। और जैना गुस्से में कहती है कि अगर आप इंटरेस्टेड नहीं है तो मैं किसी और से बात कर लूंगी, वैसे भी लोगों की कमी नहीं है और मैं अपने टेक्नोलॉजी और स्किल्स को इंटरनेशनली लेकर जाऊंगी। अब हान को गुस्सा आता है कि वे इतनी बेशर्म कैसे हो सकती है, इसलिए उसको जाने को बोलता है। अब उसका दोस्त जियांग चेंग पूछता है कि क्या तुम क्लाइंट से सेटिस्फाई नहीं हुए, लेकिन हान कहता है कि वह लड़की एक नंबर की बेशर्म थी। लेकिन जियांग चेंग जैना की तारीफ करने लगता है कि उसकी टेक्निक्स और सर्विस बहुत ही अच्छी है और मैंने खुद ही एक्सपीरियंस किया है और वे काफी स्किल्सफुल है। हान हैरान था और पूछता है कि तुमने भी उसका सर्विस लिया है। जियांग चेंग कहता है कि बिल्कुल, मेरे फ्रेंड्स भी उसी के पास जाते हैं। एक्चुअली मैं जियांग चेंग जैना के मसाज टेक्नोलॉजी की बात कर रहा था, इसलिए बोलता है कि तुम्हें भी जाना चाहिए। लेकिन हान इरिटेट होकर वहां से बाहर चला आता है। अब हान देखता है कि एक लेडी जैना पे गुस्सा कर रही है कि उसने उसके हस्बैंड को सेड्यूस किया और फिर से हान उसको मिसअंडरस्टूड कर लेता है और वहां से जाने लगता है। जल्दी उस लेडी का हस्बैंड आता है और बोलता है कि वह जैना को मिसअंडरस्टूड कर रही है और अपनी वाइफ को लेकर चला जाता है। अब जैना हान को रुकने के लिए बोलती है, लेकिन वह रुकता नहीं है क्योंकि उसकी नजरों में जैना एक बेशर्म लड़की थी। जल्दी जैना के पास उसकी मदर इन लॉ की कॉल आती है और वह उसे कल डिवोर्स पेपर पर साइन करने के लिए कंपनी बुला रही थी। अब जैना को पता था कि हान उसे डिवोर्स लेना चाहता है और वह नहीं चाहती थी कि उसकी मदर हो फैमिली को और ज़्यादा यूज़ करे, इसलिए वह डिवोर्स लेने के लिए तैयार हो जाती है और उसकी मदर इन लॉ हैरान थी कि वह इतनी आसानी से कैसे मान गई। अब जैना अपनी मदर इन लॉ के बुलाने पर हु ग्रुप पहुंचती है, लेकिन देखती है कि वहाँ पे हान है, इसलिए वह छुप जाती है और उनकी बातें सुन लेती है कि उसकी मदर इन लॉ उसकी फैमिली की बुराई कर रही है कि उन लोगों ने ग्रैंड माँ को अपनी बातों में फंसाकर जैना की शादी हान से करा दी और हान भी उसे डिवोर्स लेने के लिए सहमत है। और उसकी मदर उसे अपनी बचपन की दोस्त फैंग के साथ डिनर पर जाने को बोलती हैं क्योंकि वह दोनों की शादी कराना चाहती थी। अब हान इधर ही आ रहा था, इसलिए वह मैन वॉशरूम में जाकर छुप जाती है। लेकिन जब भी वहाँ पे हान आता है और उसको यहाँ पे देख के हैरान था। जैना प्रोजेक्ट का बहाना बनाने लगती है कि वह डिस्कशन के लिए आई है, जिसपे हान को गुस्सा आता है और बोलता है कि तुमको समझ में नहीं आता है कि मैं बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ। लेकिन जैना कहने लगती है कि आप एक बार ट्राई करके देखो, जिस पर हान को बहुत ही गुस्सा आता है कि वे इतनी बेशर्म कैसे हो सकती है और बोलने लगता है कि तुम अपने बिजनेस को कहीं भी डिस्कस करने लगती हो। जैना बोलती है कि हम कहीं भी डिस्कस कर सकते हैं जहां आपका मन करे। जल्दी हान का सेक्रेटरी आता है और उन दोनों को एक दूसरे के क्लोज देखकर उसे बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग फील होता है, इसीलिए वह जाने लगता है। लेकिन हान उसको रोककर जैना को यहाँ से बाहर निकालने को बोलता है। अब फैंग जैना को देखती है और उसको पता नहीं था कि जैना हान की वाइफ है और उसे लगता है कि वह प्रोजेक्ट के बहाने हान को सेड्यूस करने के लिए आई है।
डिवोर्स पेपर साइन करने का टाइम हो गया था, लेकिन जैना आई नहीं थी। सेक्रेटरी उसको कॉल भी करता है लेकिन वो पिकअप नहीं कर रही थी और हान को लगता है कि वे जानबूझकर डिवोर्स लेने में टाइम लगा रही है ताकि उसकी फैमिली उनसे और पैसे ऐड सके। जैना दोबारा से हू ग्रुप आती है लेकिन उसको अंदर जाने नहीं दे रहे थे, इसीलिए वे अपने प्रोजेक्ट प्रपोजल को हान के कार में रखकर चली जाती है। अब हान उस प्रपोजल को पढ़ता है और उसे काफी इंप्रेसिव लगता है, इसलिए उस हॉस्पिटल को कॉन्टेक्ट करने को बोलता है जो इस टेक्नोलॉजी पे काम कर रही थी। अब जैना परेशान थी और जब भी उसके सीनियर यान की कॉल आती है, जैना बताती है कि वह इन्वेस्टमेंट के लिए मिस्टर हू को नहीं मना पाई, लेकिन यान कहता है कि वैंग ग्रुप इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार है। लेकिन जैना को पता था कि मिस्टर वैंग का अच्छा रेपुटेशन नहीं है, लेकिन उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं था, इसलिए मिस्टर वैंग से मिलने के लिए आती है। मिस्टर वैंग जैना को देखते ही उसके साथ बदतमीजी करने लगता है और हान उनको देख लेता है। मिस्टर वैंग बोलने लगता है कि वे बिजनेस डिस्कस कर रहे हैं और हान जैना से बोलता है कि तुम्हारा बिजनेस डिस्कशन कुछ ज़्यादा ही वाइल्ड है। मिस्टर वैंग कहता है कि आप भी ज्वाइन क्यों नहीं करते हैं, लेकिन हान को तो गुस्सा आ रहा था और वे बोलता है कि मुझे दूसरों के बिजनेस में इंटरफेरेंस करने का कोई शौक नहीं है और फिर से जैना को मिसअंडरस्टूड करके वहां से चला जाता है। मिस्टर वैंग जैना के सामने कंडीशन रखता है कि अगर वे स्विमिंग सूट पहनकर उसको स्विमिंग करके दिखाएगी तो वह इन्वेस्टमेंट के लिए इमीडिएटली रेडी हो जाएगा। और पता चलता है कि फैंग ने मिस्टर वैंग से जैना को सबक सिखाने के लिए बोला था। बाद में मिस्टर वैंग दोबारा से जैना के साथ बदतमीजी करने लगता है और जैना को उस पर बहुत ही गुस्सा आता है, लेकिन वह उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है और फिर से हान उनको देख लेता है। जैना उससे हेल्प मांगती है लेकिन मिस्टर वैंग बोलता है कि ऐसे कपल्स में फाइट होती रहती है, इसीलिए हान वहां से जाने लगता है। लेकिन जैना उसके पास जाकर उसे हस्बैंड बुलाती है और हान को समझ में नहीं आ रहा था कि वह उसको हस्बैंड क्यों बुला रही है, इसीलिए कहता है कि मैं तुम्हारा हस्बैंड नहीं हूँ और जैना उसको किस कर लेती है और खुद को मिस्टर वैंग से बचाने के लिए हान के साथ नाटक करने लगती है कि हान उसका हस्बैंड है। जैना हान को धीरे से बोलती है कि प्लीज़ आप मेरी हेल्प करो और इसके बदले मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ और हान उसे अपने साथ लेकर चला जाता है, जिससे मिस्टर वैंग हैरान था कि सही में जैना मिस्टर हू की वाइफ है। अब बाहर आके जैना उससे माफ़ी मांगती है कि उसने सिचुएशन को हैंडल करने के लिए उनका यूज़ किया। हान कहने लगता है कि तुम किसी को भी अपना हस्बैंड बुलाने लगती हो और जैना उस चीज़ के लिए माफ़ी मांगती है, लेकिन हान को लगता है कि वह उसके क्लोज आने के लिए ट्रिक्स प्ले कर रही है, इसीलिए उसे बहुत कुछ सुना देता है और उसे दूर रहने को बोलता है। अब मिस्टर वैंग का आदमी उसको बताता है कि जैना झूठ बोल रही थी कि वह मिस्टर हू की वाइफ है और मिस्टर वैंग बहुत ज़्यादा हैप्पी था, इसलिए बाद में मिस्टर वैंग अपने आदमियों के साथ मिलकर उसको किडनैप करने की कोशिश करता है और उसे एक नशीली मेडिसिन खिला देता है ताकि उसके नशे का फायदा उठा सके। लेकिन जब भी वहाँ पे हान पहुंचता है और उसको देखकर वे सब भाग जाते हैं। हान कहता है कि शायद मैं पागल हो गया हूँ जो तुम्हारी जैसी लड़की की केयर करता हूँ। जैना तो ड्रग्स की वजह से बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल फील करने लगती है और उसे अपने क्लोज खींचने लगती है। जैना बताती है कि उसे अच्छा फील नहीं हो रहा है और उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है, लेकिन उल्टा उसके ऊपर वॉमिटिंग कर देती है। और हान उसे होटल रूम में लेकर आता है और खुद को क्लीन करता है, लेकिन जैना बाथरूम में भी आकर उसके साथ बदतमीजी करने लगती है, जिस पर हान को बहुत ही गुस्सा आता है। जैना नशे में उसको परेशान करने में लगी थी, जिससे बेचारा बहुत ही ज्यादा इरिटेट हो गया था, लेकिन जैना को खुद ही समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या कर रही है। बाद में हान सोच रहा होता है कि लड़की सही में पागल है और जब जैना उसको टच करती है तो उसके चेहरे पे मुस्कान आ जाती है, लेकिन फिर भी सोचता है कि वह ऐसे इस लड़की के बारे में क्यों सोच रहा है। जल्द ही उसके पास उसके सेक्रेटरी की कॉल आती है और बोलता है कि उसने उस हॉस्पिटल के बारे में पता लगा लिया है कि एक डॉक्टर मसाज और ह्यूमन बॉडी टेक्नोलॉजी पे काम कर रही हैं। सेक्रेटरी उस डॉक्टर का नंबर सेंड करता है और हान कॉल करता है और ये नंबर जैना का ही था। और यहाँ हान को पता चलता है कि जैना डॉक्टर है और उस टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट की इंचार्ज। अब जैना कहती है कि मैंने आपसे पहले ही अपने प्रोजेक्ट से रिलेटेड डिस्कशन किया था और हान को रियलाइज होता है कि उसने जैना को मिसअंडरस्टूड कर लिया है, इसलिए बोलता है कि तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करूं और उसे प्रोजेक्ट के बारे में प्रॉपर बताने को बोलता है। जैना तो बहुत ज़्यादा हैप्पी थी और अपने प्रोजेक्ट की डिटेलिंग देने लगती है और हान उसके प्रोजेक्ट से बहुत ज़्यादा इंप्रेस था। हान पूछता है कि ये प्रोजेक्ट तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है और जैना बताती है कि मेरी ग्रैंड माँ ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन की प्रोफेसर थी और मैंने उन्हीं से ये सब कुछ सीखा है और अब मेरी ग्रैंड माँ इस दुनिया में नहीं है, इसलिए मुझे ही उनके विशेष को फुलफिल करना है। हान उसकी बातों को समझ रहा था और इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार था। जल्दी जैना के पास हान के सेक्रेटरी का मैसेज आता है जो डिवोर्स पेपर पर साइन करने के लिए बोल रहा था और अब जैना हान से डिवोर्स लेकर हु फैमिली से दूर रहना चाहती थी। अब हान के ग्रैंड माँ को पता चलता है कि हान जैना से डिवोर्स लेने के लिए जा रहा है तो उन्हें बहुत ही गुस्सा आता है और बताती है कि जैना बहुत ही अच्छी लड़की है और उसे कल जैना के साथ घर आने को बोलती हैं। हान तो अपनी वाइफ से बस डिवोर्स लेना चाहता था, लेकिन ग्रैंड माँ की वजह से अपने सेक्रेटरी से बोलकर जैना को बुलाने को बोलता है और सेक्रेटरी जैना को इन्फॉर्म करता है। अब जैना को डर हो जाता है कि कल हान को उसके आइडेंटिटी के बारे में पता चल जाएगा। अब जैना हु हाउस में जाने वाली थी, लेकिन जब भी उसके पास उसकी मदर की कॉल आती है कि उनकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है, इसलिए जैना जल्दबाजी में अपने घर जाती है। यहाँ ग्रैंड माँ जैना का वेट कर रही थी और हान की मदर कहने लगती है कि आप देख लो वे कितनी ज़्यादा एरोगेंट है कि अभी तक मिलने नहीं आई। लेकिन ग्रैंड माँ जैना को कॉल करने को बोलती हैं क्योंकि उनको पता था कि जैना किसी इंपॉर्टेंट काम में बिजी होगी। अब जैना कॉल नहीं उठाती है और फिर से हान की मदर ग्रैंड माँ से जैना की बुराई करने लगती हैं और हान को गुस्सा आता है कि आखिरकार उसकी वाइफ चाहती क्या है। अब जैना घर आती है तो पता चलता है कि उसकी मदर ने बहाने से उसको बुलाया था क्योंकि उसके भाई के क्रेडिटर उनसे पैसे मांगने के लिए आए थे और जैना की मदर उन लोगों से जैना से पैसे मांगने को बोलती हैं। जैना के फैमिली में उसके फादर ही एक सही थे और उसको यहाँ से जाने को बोलते हैं, लेकिन क्रेडिटर गुस्सा करने लगते हैं। जैना को बहुत ही गुस्सा आता है, लेकिन उसकी मदर अपने बेटे के प्यार में अंधी हो गई थी और जैना का भाई भी कहता है कि जैना उन लोगों को पैसे दे देगी। जैना के फादर को गुस्सा आता है और वे बोलते हैं कि जैना तुम्हारी सिस्टर है, लेकिन उसका भाई कहने लगता है कि मुझे ऐसे सिस्टर की जरूरत नहीं है जिसके पास पैसे ना हो। सारे क्रेडिटर गुस्सा करने लगते हैं और जैना को पता चलता है कि उसके भाई पर वन मिलियन गैम्बलिंग डेट्स है और ये जानकर वे हैरान थी। अब उसकी मदर जैना को हु फैमिली से पैसे मांगने को बोलती हैं और उन आदमियों की धमकी देने पर जैना उनसे वन वीक का टाइम मांगती है और क्रेडिटर उसको वार्न करके चले जाते हैं। जैना के फादर को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है, लेकिन उसकी मदर गुस्सा करने लगती हैं कि उनको जल्द से जल्द पैसे पे करो नहीं तो मेरे बेटे को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूँ। जैना को तो उन पर बहुत ही गुस्सा आता है और वे बोलती है कि लास्ट टाइम उनकी हेल्प कर रही है। जल्दी ग्रैंड माँ की कॉल आती है और जैना बताती है कि कुछ फैमिली प्रॉब्लम आ गई थी, इसीलिए वे मिलने नहीं आ पाई। ग्रैंड माँ उसकी बातों को समझ रही थी और जैना उनसे आज ही मिलने का डिसाइड करती है, जिससे ग्रैंड माँ बहुत ही हैप्पी थी। अब सेक्रेटरी आके हान को बताता है कि उनकी वाइफ ग्रैंड माँ से मिलने आई हैं और उन्होंने ग्रैंड माँ से प्रॉमिस किया है कि वे आपके साथ बच्चा करने के लिए भी तैयार हैं। और ये सुनकर हान को बहुत ही गुस्सा आता है। ग्रैंड माँ की तबीयत खराब थी, इसीलिए जैना उन्हें उनका सही से ध्यान रखने को बोलती है। ग्रैंड माँ कहती है कि मुझे पता है कि तुम बहुत ही अच्छी लड़की हो, लेकिन हान को उसकी मदर ने भड़का रखा है, लेकिन एक ना एक दिन हान तुम्हें ज़रूर पसंद करेगा। अब हान गुस्से में घर आता है और जैना को पता चलता है तो वह डर जाती है, लेकिन ग्रैंड माँ उसको टेंशन लेने से मना करती हैं। लेकिन जैना को डर था कि हान को उसकी आइडेंटिटी के बारे में पता चल जाएगा तो वह उसके प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा, इसलिए ग्रैंड माँ से बहाना लगा के वहाँ से जाने लगती है और उसकी मदर इन लॉ देख लेती हैं और उसको सुनाने लगती हैं, लेकिन जैना उनको इग्नोर करके बाहर आती है। अब हान उसको देख लेता है और पूछता है कि वह यहाँ पे क्या कर रही है और जैना बहाना बनाने लगती है कि वह ग्रैंड माँ के चेकअप के लिए आई है। अब हाउस कीपर बाहर आता है तो जैना हान को साइड में ले जाकर बहाने से उसका चेकअप करने लगती है ताकि ग्रैंड माँ का आदमी उसको देख ना पाए। हान उसको टीज करने लगता है कि क्या पल्स को चेक करने के लिए इतना क्लोज आना पड़ता है। और अब जैना के लिए सिचुएशन बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड हो गया था और हान कहने लगता है कि कहीं तुम मुझे अप्रोच करने की कोशिश तो नहीं कर रही हो, लेकिन जैना कहती है ऐसी बात नहीं है और वहाँ से चली जाती है। और फैंग ये सब देख रही थी और उसको गुस्सा आता है कि वह हान को सेड्यूस करने के लिए हो हाउस तक पहुंच चुकी है। अब सेक्रेटरी नोटिस करता है कि हान मुस्कुरा रहा है, इसलिए उसको टीज करने लगता है, लेकिन हान उसके सामने बहुत ही रूड बिहेव करता है और जेना के बारे में सोचकर पूछता है कि कोई लड़की तुम्हें अप्रोच करने की कोशिश कर रही है और तुमसे अकेले में बात करना चाहती है तो इसका मतलब क्या है। सेक्रेटरी बताता है कि पक्का वह उस पर्सन को पसंद करती है, जिस पर हान कहता है कि फिर वह एडमिट क्यों नहीं कर रही है। अब सेक्रेटरी दोबारा से उसको टीज करने लगता है तो हान उसके साथ दोबारा से रूड बिहेव करने लगता है, लेकिन वे अपने इमोशन को नहीं दिखाता है कि वह अंदर से कितना खुश है। अब फैंग जैना को सबक सिखाना चाहती थी, इसलिए मिस्टर वैंग के साथ मिलकर एक पेशेंट को हॉस्पिटल में लेकर आते हैं और जेना पे ब्लेम लगाने लगते हैं कि उसके प्रिस्क्राइब मेडिसिन की वजह से पेशेंट मरने की कगार पे आ गई है और सभी लोग जेना को उल्टा सीधा बोलने लगते हैं। अब हान को पता चलता है तो वह जल्दबाजी में हॉस्पिटल आता है और देखता है कि जैना खुद ही सिचुएशन को सही से हैंडल कर रही है और जैना को तो पता था कि मिस्टर वैंग उसे यहाँ पे फ्रेम करने के लिए आया है और पेशेंट नाटक कर रही है, इसलिए वह जानबूझकर उस पेशेंट को हर्ट करती है और वह जग जाती है और सारे लोग जैनी को प्रेस करने लगते हैं कि सही में मिस जैन मेडिकल डॉक्टर है। अब जैना पुलिस की धमकी देती है तो मिस्टर वैंग उसको मारने के लिए आता है, लेकिन जब भी हान आकर उसको रोक लेता है और उस पर गुस्सा करने लगता है कि वह ऐसे फ्रेम करने की कोशिश कर रहा था और उन्हें पुलिस के हवाले कर देता है। हान उसकी तारीफ करता है कि वह बहुत ही ब्रेव है और अब हान ने मिस्टर वैंग से उसको ब्लॉक किया था, इसलिए जैना कहती है कि एक बार मैं आपका चेकअप करना चाहती हूँ कि कहीं आपके आर्म में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ गई है। हान बोलता है कि वह ठीक है, लेकिन उसके बोलने पर वह चेकअप करवाने के लिए तैयार हो जाता है। अब हान अपने सेक्रेटरी की बात को सोच रहा था और उसे लगता है कि पक्का जैना उसको पसंद करती है, लेकिन वह बता नहीं रही है। हान उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहता था और उसके क्लोज जाकर बोलता है कि मुझे तुम्हारे मेडिकल स्किल्स पर बहुत ही बिलीव है, इसलिए वह इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार था।
अब सेक्रेटरी फिर से उनको देखता है तो उसे बहुत ही अजीब लगता है। हान जैना से कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करने को बोलता है और जैना को बिलीव नहीं हो रहा था और वह बहुत ही हैप्पी थी। अब जैना को साइन करना था और उसे डर जाता है कि हान को पता न चल जाए कि वह उसकी वाइफ है, इसीलिए कहती है कि क्या ये कॉन्ट्रैक्ट उसके प्लेस पर कोई और साइन कर सकता है। लेकिन हान कहता है कि मैं तुम पे बिलीव करके इन्वेस्ट कर रहा हूँ, इसलिए तुमको ही साइन करना चाहिए। अब अचानक से जैना का आईडी कार्ड नीचे गिर जाता है और हान उसका नाम देखता है कि उससे पहले ही जैना उस आईडी कार्ड को ले लेती है। और जब भी फैंग आती है और हान से चेप होने लगती है और फैंग बताती है कि मैंने मिस जैना के बारे में सुना है, ये पॉपुलर मेडिकल डॉक्टर हैं। अब जैना को याद आता है कि हान की मदर फैंग से ही हान की शादी करवाने की बात कर रही थी। अब फैंग भी मेडिकल फील्ड से बिलोंग करती थी, इसलिए वे हान से इसी हॉस्पिटल में उसको ट्रांसफ़र करने के लिए रिक्वेस्ट करने लगती है। जैना को तो उन्हें ऐसे देख के अच्छा नहीं लग रहा था, इसीलिए बोलती है कि वे बाद में कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेंगे। और फैंग हान को अपने साथ बाहर लेकर आ जाती है, लेकिन हान उसको ज़्यादा भाव नहीं देता है और वहाँ से चला जाता है। इसीलिए फैंग अपने डैड से बोलकर इसी हॉस्पिटल में उसे एज अ वाइस प्रेसिडेंट ट्रांसफ़र करवाने को बोलती है, क्योंकि ये हॉस्पिटल उसके अंकल का था। नेक्स्ट डे फैंग बिल्कुल बन ढन के हॉस्पिटल आती है और जैना को प्रोजेक्ट से हटने को बोलती है। जैना बताती है कि उस प्रोजेक्ट में उसका हार्डवर्क शामिल है, लेकिन वो सुनने के लिए तैयार नहीं थी क्योंकि उसको कैसे भी करके जैना और हान को अलग रखना था। बाद में फैंग जैना को अकेले बैठे हुए देखकर बोलती है कि वह उसको किसी लड़के से इंट्रोड्यूस करवा देगी और जैना को रियलाइज़ होता है कि फैंग को पता नहीं है कि वह हान की वाइफ है। जैना मना करती है तो फैंग सुनाने लगती है कि मुझे पता है कि तुम्हारा इंटेंशन हान के बेड तक जाना है, लेकिन जैना झूठ बोल देती है कि उसका हान में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और वैसे भी हान की वाइफ है तो तुम्हारा भी कोई चांस नहीं है, जिस पर फैंग को बहुत ही गुस्सा आता है। लेकिन उसकी फ्रेंड्स बोलने लगती हैं कि मिस्टर हू की फेवरेट पर्सन फैंग है और एक ना एक दिन मिस्टर हू फैंग से ही शादी करेंगे। और हान की वाइफ के बारे में उल्टा सीधा बोलने लगती हैं, जिस पर जैना को उन लोगों पे बहुत ही गुस्सा आता है और उनको सुनाने लगती है। लेकिन जब भी वहाँ पे हान आता है और फैंग नाटक करने लगती है कि जैना ने उसको हिट किया और उसके फ्रेंड्स भी उसके झूठ में उसका साथ देती हैं, लेकिन हान के पूछने पर जैना बताती है कि मिस फैंग नहीं चाहती है कि मैं आपके साथ रहूं और फैंग का नाटक शुरू हो जाता है। इसलिए हान बोलता है कि अब तुम बच्ची नहीं रही, जिस पर फैंग कहती है कि आप तो वैसे भी अपनी वाइफ को पसंद नहीं करते हैं और उसे डिवोर्स लेने वाले हैं और मुझे पता है कि आपके दिल में बस मैं हूँ और आपकी मॉम भी हम दोनों की शादी कराना चाहती हैं। और कहती है कि आप तो मेरे लिए गिफ्ट लेकर आए थे और हान उसको गिफ्ट देता है जो एक एक्सपेंसिव लिमिटेड एडिशन नेकलेस थी। अब जैना को लगता है कि शायद हान फैंग को भी पसंद करता है, इसलिए वहां से चली जाती है। फैंग उसे नेकलेस पहनाने को बोलती है और गिफ्ट के लिए थैंक यू बोलती है, लेकिन हान कहता है कि ये गिफ्ट मॉम ने भेजा है तो उनको थैंक यू बोलना, और जैना के पीछे चला जाता है। जैना कहती है कि शायद आपको मिस फैंग के साथ रहना चाहिए, लेकिन हान कहता है कि जैसा तुम समझ रही हो वैसा हमारा रिलेशन नहीं है। लेकिन जैना कहती है कि वे आपकी बचपन की दोस्त है और मैं नहीं चाहती हूँ कि आप दोनों के बीच में मेरी वजह से कोई प्रॉब्लम हो। हान बोलने लगता है कि क्या तुम्हें जेलस फील हो रहा है, लेकिन जैना झूठ बोल देती है कि उसे बस अनकंफर्टेबल फील हो रहा है और बोलती है कि मिस फैंग को पसंद नहीं है कि मैं आपके साथ रहूं, इसीलिए मैं अपने प्रोजेक्ट को किसी और को हैंड ओवर कर दूंगी। लेकिन हान कहता है कि मुझे बस तुम चाहिए और कहता है कि मुझे बस तुम पे ट्रस्ट है।
अब जैना कुछ बोलती कि फिर से फैंग आ जाती है, इसलिए जैना वहाँ से चली जाती है। हान कहता है कि तुम्हें पता है कि मैं डिवोर्स के बाद भी तुमसे शादी नहीं करने वाला हूँ। फैंग पूछती है कि क्या वह जैना की वजह से ऐसे बोल रहे हैं, लेकिन हान बताता है कि वह हमेशा से उसे अपनी सिस्टर मानता है और ये जानकर फैंग को बहुत ही गुस्सा आता है और हान के मदर के पास जाकर कंप्लेंट करने लगती है। ग्रैंड माँ सुन लेती हैं और बोलती है कि हान की ऑलरेडी वाइफ है, इसीलिए वह तुमसे शादी नहीं करेगा। और फैंग ग्रैंड माँ से बोलने लगती है कि हॉस्पिटल में एक डॉक्टर पैसों के लिए हान को सीड्यूस कर रही है और हान उस लड़की के चक्कर में आकर उसके साथ इंटीमेट भी हो गए हैं। अब ये सुनकर ग्रैंड माँ को बहुत ही गुस्सा आता है और हान को बुलाकर पूछने लगती हैं कि क्या उसका बाहर अफेयर चल रहा है, इसीलिए वे अपनी वाइफ से डिवोर्स लेना चाहता है। हान कहता है कि मैं अपनी वाइफ को पसंद नहीं करता हूँ। ग्रैंड माँ को गुस्सा आता है कि वह बाहरी लड़की के लिए अपनी वाइफ को चीट कर रहा है, इसलिए उसको पनिश करती हैं। बाद में सेक्रेटरी बोलने लगता है कि आप मिस जैना के प्यार में इतने पागल हो गए हैं कि इतना पेन सहने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन हान कहता है कि ऐसा नहीं है, उसने जैना के लिए ये सब नहीं किया, लेकिन उल्टा सेक्रेटरी से जैना के पास ही चलने को बोलता है। अब जैना देखती है तो पूछती है कि ये सब कैसे हुआ और सेक्रेटरी कहने लगता है कि ग्रैंड माँ ने इनको पनिश किया है क्योंकि वे आपको प्रोटेक्ट कर रहे थे, और आगे कुछ बोलता है कि हान उसको चुप करा देता है। जैना पूछती है कि ये सब मेरी वजह से हुआ है, लेकिन हान एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता है। जैना को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है। अब जैना को इतने क्लोज देखकर वे खुद को कंट्रोल नहीं कर पाता है और उसको किस करने के लिए जा रहा होता है, लेकिन जैना उसको रोक लेती है और बोलती है कि आपको समझ में आ रहा है कि आप क्या कर रहे हो, लेकिन हान कहता है कि मुझको सब समझ में आ रहा है और बोलता है कि मैं अपनी वाइफ से डिवोर्स ले लूंगा, लेकिन जैना बताती है कि उसका हस्बैंड है और हान हैरान था और बोलता है कि तुमने झूठ क्यों बोला, लेकिन जैना कहती है कि हमारा ऐसा रिलेशनशिप नहीं है जिसमें मुझको झूठ बोलना पड़े। हान को गुस्सा आता है, वहां से चला जाता है। बाद में हान जैना को यान के साथ देखता है और उसे लगता है कि यान ही उसका हस्बैंड है और जब भी उसके पास ग्रैंड माँ की कॉल आती है कि अभी भी उस लड़की के चक्कर में तो नहीं पड़ा है और उसे घर आने को बोलती हैं। अब ग्रैंड माँ हान और जैना को क्लोज लाना चाहती थी, इसलिए उन्होंने हान के लिए एक सूप प्रिपेयर करवाया था। अब ग्रैंड माँ अपनी बीमारी का बहाना बनाकर जैना को घर बुलाती हैं और जैना उनका चेकअप करती है तो बताती है कि वे ठीक हैं। अब हाउसकीपर जानबूझकर जैना के ऊपर पानी गिरा देता है और ग्रैंड माँ उसको ड्रेस चेंज करने के लिए रूम में भेज देती हैं। अब हान घर आता है तो ग्रैंड माँ उसको सूप पीने के लिए देती हैं जिसमें उन्होंने मेडिसिन मिलाया था और उसे रेस्ट करने के लिए रूम में भेज देती हैं। अब हान रूम के अंदर आता है तो बाहर से वे रूम को लॉक कर देती हैं और हान से बोलती है कि मुझे जल्दी ग्रेट ग्रैंडसन चाहिए और ये चीज़ जैना भी सुन लेती है। अब जैना डर जाती है कि अगर हान उसको देख लेगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी और अब हान को मेडिसिन की वजह से बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होने लगता है और वे बाथरूम में जैना को देख लेता है और पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। अब जैना को समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या बोले। हान कहता है कि तुम कुछ मत बोलो और बस मुझे तुम चाहिए और नशे में उसको किस करने लगता है और उसके साथ इंटीमेट होता है। अब नेक्स्ट मॉर्निंग जैना की नींद खुलती है तो वह चुपचाप वहां से जा रही होती है और हान की मदर उसको देख लेती हैं और उसे हान से दूर रहने को बोलती हैं। अब जैना देखती है कि हान आ रहा है तो जैना वहां से भाग जाती है और हान के पूछने पर उसकी मदर बताती हैं कि वह उसकी वाइफ थी और हान को समझ में आ गया था कि ग्रैंड माँ ने उसे और उसकी वाइफ को क्लोज लाने के लिए उसको ड्रग्स दिया था। अब फैंग को पता चलता है कि कल जैना हान के घर थी तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है। दूसरी साइड हान सोच रहा होता है कि वो पक्का रात में जैना के साथ था, लेकिन सेक्रेटरी बोलता है कि नशे में हम उसी पर्सन को देखना चाहते हैं जिसे हम पसंद करते हैं। और हान को लगता है कि शायद वह जैना को लेकर हेलुसिनेट कर रहा था और वे अपनी वाइफ के साथ इंटीमेट हो गया है और उसे अपनी वाइफ पे बहुत ही गुस्सा आता है। अब हान जैना को देखना चाहता था, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के बहाने उसके पास चलने को बोलता है और सेक्रेटरी उसको टीज करने लगता है कि कहीं आप मिस जैना को मिस तो नहीं कर रहे हैं। अब फैंग को पता चलता है कि हान हॉस्पिटल आने वाला है और फैंग प्रोजेक्ट के बारे में पूछती है कि जैना ने उन्हें प्रोजेक्ट हैंड ओवर किया है नहीं, पर उसे पता चलता है कि यान ने जैना को ही उस प्रोजेक्ट पे काम करने को बोला है क्योंकि उसे ही उस प्रोजेक्ट की नॉलेज थी। लेकिन फैंग तो ऐसा होने नहीं सकती थी, इसलिए जैना को बुला के उस प्रोजेक्ट को हैंड ओवर करने को बोलती है। अब जैना के पास कोई और ऑप्शन नहीं था क्योंकि फैंग वाइस प्रेसिडेंट थी, इसलिए वे कुछ नहीं बोलती है। अब फैंग किसी से बोलकर जैना और यान को रिसर्च लैब में भेजने को बोलती है ताकि उन दोनों को फ्रेम कर सके। अब हान कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए आता है तो देखता है कि वहाँ पे जैना नहीं है और फैंग जानबूझकर बोलती है कि जैना और डॉक्टर यान साथ में ही प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं और वे दोनों रिसर्च लैब में अकेले हैं। अब ये सुनकर हान को बहुत ही गुस्सा आता है और डायरेक्टर को पता था कि मिस्टर हू कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए आए हैं, इसीलिए उसको लैब लेकर जाता है। फैंग ने जैना को ड्रग्स कंज्यूम करवा दिया था और जब हान प्रोजेक्ट को देखने के लिए आता है तो उसे अंदर से अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही थी और हान देखता है कि जैना यान के बहुत ही ज़्यादा क्लोज है और फैंग जानबूझकर बोलती है कि आप दोनों को हॉस्पिटल में ये सब नहीं करना चाहिए। अब हॉस्पिटल का डायरेक्टर भी यान पे गुस्सा करने लगता है, लेकिन यान बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हान यान को मारने लगता है और गुस्सा करने लगता है कि आखिरकार वह जैना के साथ क्या करना चाहता था। जैना नशे में बोलती है कि प्लीज़ हस्बैंड मत मारो और हान सोचने लगता है कि मैं कैसे भूल गया कि आदमी जैना का हस्बैंड है, इसलिए वह जैना को वहीं पे छोड़कर चला जाता है। अब कुछ देर बाद जैना थोड़ी सी ठीक होती है तो उसे पता चलता है कि किसी ने उसको ड्रग्स दे दिया था और यान बोलता है कि तुम्हारे चक्कर में मुझको पिटना पड़ा और पूछता है कि उसके और मिस्टर हू के बीच में ऐसा क्या चल रहा है जब मिस्टर हू ने ऐसे रिएक्ट किया। जैना कहती है कि वे तुम्हें मेरा हस्बैंड समझते हैं और ट्रबल के लिए माफ़ी मांगती है। अब जैना को रियलाइज होता है कि फैंग ने उसे और यान को जानबूझकर फ्रेम किया था और वह उसको हार्म पहुंचाना चाहती थी। जैना को उस पर बहुत ही गुस्सा आता है। अब हान गुस्से में चला गया था, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हो पाया था और डायरेक्टर बहुत ही गुस्से में था, इसलिए यान कहता है कि डायरेक्टर मुझे पक्का पनिश करने वाले हैं। इधर हान वही सारी चीज़ों के बारे में सोच रहा था और उसे बहुत ही गुस्सा आता है। जल्दी सेक्रेटरी के पास जैना की कॉल आती है और बोलती है कि वह मिस्टर हू को एक्सप्लेन करना चाहती है कि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, लेकिन हान कहने लगता है कि सबने देखा कि कैसे तुम दोनों एक दूसरे को गले लगाए हुए थे। सेक्रेटरी हान को गुस्से में देखकर कॉल कट करने की बात करता है, लेकिन जैना बताती है कि वह इस वक्त कंपनी आई हुई है और हान गुस्से में सेक्रेटरी को कॉल कट करने को बोलता है। अब हान का मन नहीं लग रहा था, इसलिए सेक्रेटरी को कॉल करके जैना को ऑफिस में बुलाने को बोलता है और जैना को देखकर बिजी होने का नाटक करने लगता है। अब जैना कहने लगती है कि बस उनको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, इसके लिए उनको कॉन्ट्रैक्ट नहीं तोड़ना चाहिए। लेकिन हान कहता है कि मैंने देखा कि तुम रिसर्च लैब में क्या कर रही थी और तुम्हारे लिए काम बिल्कुल भी मैटर नहीं करता है। जैना कहती है कि मैं आपको एक्सप्लेन कर सकती हूँ, लेकिन हान बोलता है कि मुझे तुम्हारे और तुम्हारे हस्बैंड के लव के बारे में जानने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। जैना बोलती है कि आपने बुक उल्टी पकड़ी हुई है और हान ऑकवर्डनेस में उसे बाहर जाने को बोलता है। जैना बताती है कि अगर मैं बोलूँ कि किसी ने मुझे ड्रग्स दिया था और मुझे हार्म पहुंचाने की कोशिश कर रहा था तो क्या आप मेरी बातों पर बिलीव कर सकते हैं? जिस पर हान बोलता है कि तुम ट्रस्ट की बात कर रही हो, क्या तुम अपने हस्बैंड को मेरे लिए छोड़ दोगी? मेरे लिए मेरा काम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे तुम्हारे लव हिस्ट्री को जानने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। और बोलता है कि अगर तुम अपने हस्बैंड के लिए यहाँ पर आई हो तो यहाँ से चली जाओ। जैना बोलती है कि जो भी प्रॉब्लम हुई है मेरी वजह से हुई है, तो आप यान को इन सब में लेकर मत आओ। हान को गुस्सा आता है कि वह उसको प्रोटेक्ट कर रही है। हान जेलसी में बोलने लगता है कि मैंने तुम दोनों की तरह लविंग कपल पहले कभी नहीं देखा, और बोलता है कि वह उसको एक चांस देने के लिए तैयार है, जिससे जैना बहुत ही हैप्पी हो जाती है। लेकिन हान उसके सामने कंडीशन रखता है और बोलता है कि तुम अपने हस्बैंड से इतना ही प्यार करती हो तो उन कंडीशन को मना मत करना। बाद में यान आकर बताता है कि डायरेक्टर ने मुझको पनिश नहीं किया और हम दोबारा से प्रोजेक्ट पे कंटिन्यू काम कर सकते हैं, और उसको समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब कैसे पॉसिबल हुआ। जैना बताती है कि उसने मिस्टर हू को सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। यान बताता है कि आज उसकी मैरिज एनिवर्सरी है, इसलिए उसने अपनी वाइफ से साथ में डिनर करने का प्रॉमिस किया है, इसलिए वह जल्दबाजी में चला जाता है। अब हान देखता है कि जैना का हस्बैंड किसी और लड़की के साथ रोमांस करने में लगा है और हान को गुस्सा आता है कि वह ऐसे आदमी को पसंद करती है। अब हान सेक्रेटरी को यहाँ से जाने को बोलता है और जैना को कॉल करके बोलता है कि अब तुम्हें मेरी कंडीशन को फुलफिल करने का टाइम आ गया है, और उसे डिनर पे बुलाता है। अब जैना आती है तो हान कहता है कि तुम अपने हस्बैंड के लिए मुझसे बात करने के लिए आई थी, अगर तुम्हें पता चले कि वह तुमको चीट कर रहा है तो तुम क्या करोगी। जैना बहुत ही कॉन्फिडेंट से बोलती है कि यान मुझे कभी भी चीट नहीं कर सकता है, और हान उसको इशारे से यान को दिखाता है। जैना कहती है कि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई होगी, वह लड़की पक्का यान की क्लाइंट है। लेकिन यान अपनी वाइफ को किस करने लगता है और जैना मुश्किल में पड़ जाती है। हान कहने लगता है कि तुम्हें गुस्सा नहीं आ रहा है, लेकिन जैना कहती है कि मैंने अपने हस्बैंड को थोड़ा स्पेस दिया है और हम जिससे प्यार करते हैं उसके ऊपर आंख बंद करके भरोसा करना चाहिए। हान बोलने लगता है कि तुम्हें बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ रहा है और जैना हाँ बोलती है और कहता है कि मैं देखना चाहता हूँ कि उसे कोई फर्क पड़ता है या नहीं, और यान को दिखाने के लिए उसको किस करने लगता है। अब यान की वाइफ तो जैना को जानती थी, इसलिए कहती है कि वे जैना है ना, लेकिन यान उन दोनों को देखने से मना करता है। जैना जैसे जैसे करके खुद को छुड़ाती है और उस पर गुस्सा करने लगती है, लेकिन हान कहता है कि देख लो, जिसे तुम इतना प्यार करती हो उसको तुम्हारे लिए जरा सा भी फिक्र नहीं है, और शायद वह अपने इन्वेस्टर को ऑफेंड नहीं करना चाहता है, इसीलिए वह ऐसे बिहेव कर रहा है। जैना कहती है कि उसके हस्बैंड ऐसे नहीं है, इसलिए हान कहता है कि अभी मैं तुम्हारे हस्बैंड से पूछ कर आता हूँ, लेकिन जैना उसको जाने से मना करती है। हान सुनाने लगता है कि तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वह तुम्हारे सामने किसी और लड़की के साथ डेट पर आया हुआ है। जैना कहने लगती है कि यह हमारा पर्सनल मैटर है, और हान बोलता है कि तुम उस आदमी से इतना प्यार करती हो कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी को भूल गई हो। और जैना कुछ नहीं बोलती है, इसलिए हान कहता है कि तुम में डिग्निटी ही नहीं बची है तो आज रात तुम्हारे साथ कोई भी सोएगा, तुम्हें इससे फ़र्क तो पड़ने वाला है नहीं, और उसको ज़बरदस्ती अपने साथ लेकर जाने लगता है। और हान की मदर जैना को देख लेती हैं और उन्हें लगता है कि जैना किसी और आदमी के साथ है, इसलिए वे फैंग को कॉल करके बुलाती हैं। हान उसे होटल रूम में लेकर आता है और उसके क्लोज जाने लगता है और जैना उसको रोकती है तो बोलता है कि मत भूलो कि तुमने मेरे कंडीशन को फुलफिल करने के लिए प्रॉमिस किया था। लेकिन जैना कहती है कि ये सब कंडीशन में इंक्लूडेड नहीं था। लेकिन हान कहता है कि अगर मैं इस चीज को इंक्लूड करना चाहूँ तो, और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है। लेकिन जैना कहती है कि आप मुझको ऐसे ह्यूमिलेट करना चाहते हैं और आपको मेरे साथ जबरदस्ती करनी है तो ठीक है, और खुद को अनड्रेस करने लगती है। लेकिन हान उसको रोक देता है और बोलने लगता है कि तुम मेरे बारे में ऐसा सोचती हो। अब जैना अपने कपड़ों को चेंज करने के लिए जाती है और जब ये हान की मदर डोर पे नॉक करती हैं और हान को रूम में देखकर हैरान थी और उन्हें पता था कि हान तो अपनी वाइफ से नफरत करता है तो वह उसके साथ होटल रूम में कैसे आ सकता है। और उसकी मदर कुछ और बहाना बना देती है, लेकिन जब भी उन्हें बाथरूम से आवाज़ आती है और वे पूछते हैं कि बाथरूम में कौन है। अब जैना साइड में छुप जाती है, इसलिए वे देख नहीं पाती हैं। अब हान कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट काम का बहाना लगा के उन्हें अपने साथ लेकर चला जाता है। अब हान कब से जैना की कॉल का वेट कर रहा था और ना ही उसने मैसेज किया था और ना ही कॉल, इसलिए बहुत ज्यादा इरिटेट हो गया होता है। अब हान बहाने से अपने सेक्रेटरी से पूछता है कि उसके फ्रेंड की गर्लफ्रेंड नाराज है तो वे उसको कैसे मनाए, और सेक्रेटरी उसको कुछ आइडियाज देता है। अब हान सेकंड कंडीशन को फुलफिल करने के लिए जैना को डिनर पे बुलाता है। अब सेक्रेटरी ने जैसा कहा था हान वैसे ही जैना को बहुत सारे फ्लावर्स के साथ सरप्राइज देता है और जैना बहुत ज़्यादा हैप्पी थी। हान उसे बहुत ही अच्छी तरह से ट्रीट कर रहा होता है और जैना सोच रही होती है कि अगर मिस्टर हो को पता चलेगा कि वह उनकी वाइफ है जिससे वे बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं तो उन्हें कहीं रिग्रेट ना हो। अब हान उसे डिनर पे लेकर जाता है और सेक्रेटरी कहता है कि इसका मतलब वे अपने फ्रेंड का बहाना लगाकर वे खुद के बारे में पूछ रहे थे। अब फैंग हान के साथ जैना को देख लेती है और उसे जैना पर बहुत ही गुस्सा आता है और अपने दोस्त के साथ उसको सबक सिखाना चाहती थी। अब हान डिनर के बाद उसको छोड़ने के लिए आता है और पूछता है कि क्या तुम्हारे अंदर मेरे लिए बिल्कुल भी फीलिंग्स नहीं है, पर जैना कोई भी जवाब नहीं देती है। हान उसे किस करने के लिए जा रहा होता है तो जैना पीछे हट जाती है और बोलती है कि बहुत ही लेट हो चुका है, इसलिए हान चला जाता है। अब उसके जाने के बाद फैंग का दोस्त और कुछ गुंडे जैना पे अटैक कर देते हैं और फैंग जैना के हाथ को हर्ट करने लगती है क्योंकि वह एक डॉक्टर थी और उसके लिए उसका हाथ बहुत ही इंपॉर्टेंट था। अब जैन का दोस्त भी उसको बुरी तरह से हर्ट करने लगता है और जब भी उनको पता चलता है कि हान वापस आ रहा है, इसलिए फैंग खुद को जानबूझ के हर्ट कर लेती है और हान को उसको हॉस्पिटल ले चलने को बोलती है ताकि हान जैना को देख ना पाए। लेकिन हान को किसी की आवाज आती है, लेकिन फैंग नाटक करने लगती है और हान उसे अपने साथ हॉस्पिटल लेकर जाता है। जल्द ही एक लेडी जैना को देख लेती है और जब भी जैना के पास यान की कॉल आती है और वह लेडी यान को जल्दी से जैना के पास आने को बोलती है। यहाँ फैंग को पूरी मेडिकल टीम ट्रीट कर रही होती है क्योंकि हान ने सारे एक्सपर्ट्स को बुलाया था और यान भाग के डॉक्टर को बुलाने को बोलता है, लेकिन सारे एक्सपर्ट्स फैंग को ट्रीट करने में लगे थे। जैना कहती है कि तुम रहने दो, लेकिन यान फैंग से जैना के लिए डॉक्टर भेजने को बोलता है और फैंग उसके सामने बैक करने को बोलती है। अब हान आता है तो फैंग जानबूझकर कहती है कि डॉक्टर यान मैरिड हैं, फिर भी जैना की इतनी ज्यादा फिक्र करते हैं और जैना के साथ ही रहते हैं। हान यान पे गुस्सा करने लगता है कि जैना उसे अपना हस्बैंड मानती है लेकिन फिर भी वह उसको चीट कर रहा है। अब यान बताने जा रहा होता है कि जैना बस उसकी दोस्त है, लेकिन फैंग जैना को देखकर बोलती है कि हान ने सारे एक्सपर्ट्स को मेरे लिए हायर किया है। यान कहता है कि हमें एक्सपर्ट्स की जरूरत है, लेकिन फैंग नाटक करने लगती है कि डॉक्टर यान बोल रहे थे कि उसको ज्यादा सीरियस इंजरी नहीं हुई है, इसीलिए उसको एक्सपर्ट की जरूरत नहीं है। और हान उसकी बातों में आकर कहता है कि कोई भी एक्सपर्ट यहाँ से नहीं जाएगा। यान कहता है कि अब तो फैंग बिल्कुल ठीक है और क्या आपको दूसरे पेशेंट की जरा से भी फिक्र नहीं है।
हान तो ऑलरेडी यान से गुस्से में था, इसलिए कहता है कि मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, जिस पर यान कहता है कि अब बाद में रिग्रेट मत करना। और जब ये हान देखता है कि जैना की कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है, हान जैना को उठाने के लिए जाता है, लेकिन यान उसको टच करने से मना करता है और उसको सुनाने लगता है। हान पूछता है कि क्या तुम अभी जैना की बात कर रहे थे, लेकिन यान बोलता है कि आपको तो जैना की बिल्कुल भी फिक्र नहीं है, और जैना को वहाँ से लेकर चला जाता है। अब हान जल्दबाजी में सारे एक्सपर्ट्स को इमरजेंसी रूम में जाने को बोलता है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर आके बताता है कि सर्जरी सक्सेसफुल हुआ है। अब जैना को बाहर लाया जाता है और फिर से हान उसको देखने के लिए जाता है, लेकिन यान यहाँ भी उसके साथ बहुत ही रूड बिहेव करता है। हान यान से पूछता है कि तुम दोनों कपल नहीं हो तो तुम दोनों साथ क्यों रहते हो। यान कहता है कि बस वे रूमर्स है और मेरी वाइफ और जैना का अच्छा रिलेशन है, इसलिए जैना मेरे घर आया करती है। अब हान को रियलाइज होता है कि जैना ने झूठ बोला था कि उसका हस्बैंड है और उसकी शादी नहीं हुई है, और ये जान के वो बहुत ही हैप्पी था। बाद में डॉक्टर आके बताता है कि मिस फैंग को बस स्किन इंजरी थी, लेकिन फिर भी वे हमें जाने नहीं दे रही थी। अब हान जैना के पास था और जैना होश में आती है तो हान उसकी केयर करने में लगा था, लेकिन जैना कहती है कि आपको मिस फैंग की केयर करनी चाहिए और मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है। हान माफ़ी मांगता है, लेकिन जैना बोलती है कि मुझे मेरा पोजीशन समझ में आ गया है, इसीलिए आपको कुछ भी एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, और कहती है कि अब मेरा हाथ इंजर्ड है तो मैं इस प्रोजेक्ट को मिस फैंग को दे दूंगी। लेकिन हान कहता है कि तुम ऐसा मत करो और मैं फैंग को बस अपनी सिस्टर मानता हूँ। जैना कहने लगती है कि मेरा हाथ फैंग की वजह से इंजर्ड हुआ है और अब आपने उसको अपनी सिस्टर बना लिया। हान हैरान था कि जैना के साथ ये सब कुछ फैंग ने किया है और उसे बहुत ही गुस्सा आता है। और फैंग को पता चलता है कि हान ने उसके अगेंस्ट पुलिस को सीसीटीवी फुटेज दिया है और जल्दी वहाँ पे हान आता है, उसको कन्फ्रंट करता है, लेकिन अभी भी वो झूठ बोल रही होती है और अपने हाथ का नाटक करने लगती है। हान बोलता है कि तुम्हें बस स्किन इंजरी हुई तो नाटक मत करो और तुम्हारे सारे आदमी पुलिस स्टेशन है और वे सच बता ही देंगे। फैंग जैना के बारे में बुराई करने लगती है, जिस पर हान उसे वार्न करता है कि आगे से तुम जैना को ट्रैप करने की कोशिश मत करना, और उसको सुनाकर चला जाता है। अब फैंग को डर हो जाता है कि उसको जेल ना जाना पड़े, इसलिए हान के मदर को कॉल करके नाटक करने लगती है कि मेडिकल डॉक्टर हान को सिड्यूस कर रही है और उसने उसको ट्रैप भी किया है। जल्द ही हान जैना को आके बताता है कि जिसने भी उसको हर्ट किया है वह जेल में है और फैंग भी बचने वाली नहीं है। जैना कहती है कि वे तो आपकी बचपन के दोस्त है, लेकिन हान कहता है कि जिसने भी गलती की है वह पनिशमेंट डिजर्व करता है और कहता है कि क्या अब तुम मुझको माफ कर दोगी। जैना कहती है कि ये आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। अब गुस्से में मिसेस हाउ आती हैं और देखती हैं कि ये डॉक्टर हान की वाइफ जैना है। जैना कहती है कि मैंने हान को सिड्यूस नहीं किया है और बस प्रोजेक्ट की वजह से हम साथ में हैं और मुझे हर्ट करने वाली फैंग है। हान की मदर बस जल्दी से उसको हान से डिवोर्स लेने को बोलती हैं और जैना तैयार थी। जल्दी फैंग को भी पता चल जाता है कि जैना ही हान की वाइफ है और उसे पता था कि हान को इस बारे में कोई भी आइडिया नहीं है। इधर हान जैना के केस के बारे में प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने को बोल रहा था क्योंकि वह एक एक को पनिश करना चाहता था। अब हान जैना को प्रपोज करने का प्लान बना रहा होता है, लेकिन सेक्रेटरी उनकी वाइफ के बारे में पूछता है। हान कहता है कि मैं उसको अपनी वाइफ नहीं मानता हूँ और मैं जल्दी डिवोर्स लेने वाला हूँ और मैं ग्रैंड माँ को सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा। अब जैना थोड़ी ठीक हो गई थी, इसलिए वे काम पे आ जाती है। यान उसके और हान के रिलेशनशिप के बारे में पूछता है और जब भी जैना के पास हान के सेक्रेटरी का मैसेज आता है जो डिवोर्स के बारे में बोल रहा था, इसलिए जैना यान से कहती है कि उसके और हान के बीच में कुछ भी नहीं है। और फैंग मिस्टर वैंग को जेल से बाहर छुड़वा लेती है और दोनों मिलकर जैना के भाई को ट्रैप करते हैं और उसे पैसे का लालच देकर जैना को बुलाते हैं और उसको किडनैप कर लेते हैं। और फैंग उसको परेशान करने लगती है और बोलती है कि आज हान उसको प्रपोज करने वाला है और अगर हान को पता चल गया कि वह किडनैप है तो वह उसकी हेल्प भी करने नहीं आएगा। जैना को दिखाने के लिए मिस्टर वैंग हान को कॉल करके ब्लैकमेल करता है कि आपकी वाइफ हमारे कब्जे में है और उसे वन मिलियन का डिमांड करता है, लेकिन हान बोलता है कि मेरा उससे कोई भी लेना देना नहीं है। जैन को बहुत ही बुरा लगता है कि वह अपनी वाइफ से इतनी ज़्यादा नफरत करता है। इधर हान जैना को कॉल कर रहा था लेकिन वह आंसर नहीं कर रही होती है। अब हान उसी होटल रूम में था जहाँ वह जैना को प्रपोज करने वाला था। फैंग उसे उस होटल रूम का फुटेज दिखाती है और बोलती है कि हान बस मुझसे प्यार करता है। अब हान सेक्रेटरी को हॉस्पिटल भेज देता है ताकि जैना के बारे में पता लगा सके और उसे बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होने लगता है क्योंकि फैंग ने उसको ड्रग्स दे दिया था और उसके नशे का फायदा उठाना चाहती थी। इधर फैंग के आदमी जैना के साथ जबरदस्ती करने में लगे थे और मिस्टर वैंग उनकी वीडियोस बना रहा था। जल्दी वहाँ पे हान आता है और उन लोगों से जैना को बचाता है और जैना इमोशनल होकर उसको गले लगा लेती है। इधर सेक्रेटरी हॉस्पिटल गया था तो उसको पता चल गया था कि मिस्टर वैंग ने जैना को किडनैप किया है, इसलिए हान टाइम पे पहुंच गया था। अब जैना की नींद खुलती है तो वह हान के साथ थी और वे दोनों रात में इंटीमेट हुए थे, इसलिए जैना छुपके से वहाँ से जा रही होती है। लेकिन हान कहता है कि क्या तुम मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहती हो, लेकिन जैना कहती है कि मेरा हस्बैंड है और हान बोलता है कि मुझे पता है कि यान तुम्हारा हस्बैंड नहीं है। अब जैना सोच रही होती है कि मैं कैसे बताऊं कि आप मेरे हस्बैंड हो। अब जैना हान के बारे में सोचने में लगी हुई थी कि एक साइड वे उसे एज अ वाइफ नफरत करते हैं और एज अ गर्लफ्रेंड इतना ज्यादा प्यार। अब हान उन सबको पनिश करना चाहता था जिसने जैना के साथ बुरा किया है और उसे पता चलता है कि फैंग अपनी फैमिली सपोर्ट की वजह से अभी भी बच जाएगी, इसीलिए उसकी फैमिली को बैंकरप्ट करवाने को बोलता है और अपना सारा कॉपरेशन उसके फैमिली से तोड़ देता है। इधर हॉस्पिटल में जैना की मदर तमाशा करने में लगी थी और जैना को सुनाने लगती हैं कि उसकी वजह से उसका भाई अरेस्ट हो गया है और इसी बीच उसके फादर की तबीयत खराब हो जाती है और डॉक्टर बताता है कि उनको हार्ट अटैक आया है और सर्जरी के लिए पैसों का इंतजाम करने को बोलता है। अब जैना के पास इतने पैसे नहीं थे, इसीलिए वे यान के पास जाती है, लेकिन यान किसी इमरजेंसी काम से आउट ऑफ टाउन था, इसलिए वे हू फैमिली में आती है, लेकिन हान के ऑर्डर पे उसको अंदर नहीं जाने देते हैं, इसलिए वे एक बार ग्रैंड माँ से बात करना चाहती थी। अब हाउस कीपर हान की मदर को आके बताता है और उसकी मदर को लगता है कि वह उनके बेटे के क्लोज आने की कोशिश कर रही है, इसलिए कहती है कि ग्रैंड माँ आराम कर रही हैं, इसलिए उनको डिस्टर्ब मत करो। अब हान पूछता है तो उसकी मदर बताना तो नहीं चाहती थी कि उसकी वाइफ ही जैना है, इसलिए वे झूठ बोल देती है कि तुम्हारी वाइफ ग्रैंड माँ से पैसों के रिगार्डिंग मिलने आई है क्योंकि उसका भाई अरेस्ट हो चुका है। और ये सुनकर हान जैना की हेल्प करने से मना करने को बोलता है। अब जैना को हू फैमिली से भी कोई भी हेल्प नहीं मिलती है और जैना हान से मिलना चाहती थी, लेकिन उसकी मदर के ऑर्डर पे हाउस कीपर उसको यहाँ से जाने को बोलता है। अब यान वापस आ गया था और जैना से बताता है कि एक बार लास्ट टाइम तुम अपने फादर से मिल लो। जैना के फादर अपनी आखिरी सांसें लेते हुए जैना से माफ़ी मांगते हैं कि सारी मेरी गलती है और जैना की मदर जैना पे गुस्सा करने लगती हैं कि उसकी वजह से उसके फादर इस दुनिया में नहीं रहे। अब इस न्यूज़ के बारे में ग्रैंड माँ को पता चल गया था, इसलिए वे गुस्सा कर रही होती हैं कि उनकी वजह से जैना के फादर इस दुनिया में नहीं रहे और उन्हें जैना के लिए बहुत ही बुरा लग रहा था।
हान कहता है कि सारी मेरी गलती है क्योंकि मैंने ही हाउस कीपर से आपको कुछ भी बताने से मना किया था, और कहता है कि मैं सच बोलूँ तो मैं अपनी वाइफ को पसंद नहीं करता हूँ और मैं उसे डिवोर्स लेना चाहता हूँ। अब ग्रैंड माँ भी हार मान चुकी थी और वो जैना की भलाई के लिए हान की बात से सहमत थी, लेकिन वो बोलती है कि तुम पक्का रिग्रेट करोगे। अब ग्रैंड माँ हान से जैना के डैड के फ्यूनरल में जाने को बोलती हैं। अब थोड़ी देर बाद हान को पता चलता है कि उसकी वाइफ ने बिना किसी प्रॉब्लम के डिवोर्स पेपर पे साइन कर दिया है। अब हान बहुत ज्यादा हैप्पी था कि फाइनली अब वह जैना को शादी के लिए प्रपोज कर सकता है, इसीलिए उसको मैसेज करके मिलने को बोलता है। अब जैना के फादर का फ्यूनरल था और जैना देखती है कि हान का मैसेज आया है और अब जैना ने डिवोर्स पेपर साइन कर दिया था, इसीलिए उसके साथ कोई भी रिलेशन नहीं रखना चाहती थी, इसलिए वह हान के नंबर को ब्लॉक कर देती है। अब हान फ्यूनरल में आता है और वह फर्स्ट टाइम सू फैमिली में आया था और वह आके वॉर्शिप करता है और देखता है कि यहाँ पे जैना है और उसको पता चलता है कि जैना ही उसकी वाइफ है और गुस्सा करने लगता है कि तुमने बताया क्यों नहीं कि तुम मेरी वाइफ हो। लेकिन जैना कहती है कि तुम खुश रहो, तुम्हारी वाइफ ने तुमको डिवोर्स दे दिया और वैसे भी मेरी शादी पैसों के लिए तुम्हारे साथ हुई थी, इसलिए मैं तुमको डिजर्व नहीं करती हूँ। हान को एहसास होता है कि उससे बहुत ही बड़ी गलती हो गई है और उसने जैना को बहुत ही तकलीफ दी है। अब पता चलता है कि हान जैना को डेली मनाने के लिए आ रहा था, इसलिए यान उसे हान को माफ़ करने को बोलता है, लेकिन जैना ने अपने फादर को खोया था, इसीलिए वह उसको माफ़ करने के लिए तैयार नहीं थी। आज फिर से हान उसके पास माफ़ी के लिए आता है, लेकिन जैना उसके साथ सब कुछ खत्म कर चुकी थी। हान कहता है कि सारी मेरी गलती है, चाहो तो मुझे मार सकती हो और मुझ पर गुस्सा कर सकती हो, लेकिन मुझको माफ़ कर दो और प्लीज़ मुझे ऐसे इग्नोर मत करो। लेकिन जैना कहती है कि हम कभी भी एक नहीं हो सकते हैं और वहाँ से जाने लगती है। लेकिन जब भी फैंग उस पर अटैक करने के लिए आती है और बोलती है कि तुमने मेरी पूरी लाइफ को ख़राब कर दिया, और हान देखता है तो उसको बचाने के लिए आता है। फैंग को गुस्सा आता है कि अभी भी हान जैना को डिफेंड कर रहे हैं और बोलती है कि हान बस मेरे हैं और जैना को मारने के लिए जाती है, लेकिन बीच में हान आ जाता है और चाकू उसको लग जाती है। अब हान हॉस्पिटल में था और हान की मदर जैना पे गुस्सा करने लगती है, लेकिन सेक्रेटरी बताता है कि मिस्टर हु को फैंग ने स्टैब किया है और उनको बिलीव नहीं हो रहा था कि फैंग उनके बेटे के साथ ऐसा कैसे कर सकती है। अब डॉक्टर आके बताता है कि मिस्टर हु को सीरियस इंजरी हुई है, इसलिए उनकी कंडीशन ठीक नहीं है और वे कोमा में हैं। और उसकी मदर रोने लगती हैं और बोलती हैं कि सारी मेरी गलती है, मेरी वजह से मेरे बेटे की ऐसी हालत हुई है। अब जैना हान के पास थी और उसे होश में आने के लिए रिक्वेस्ट कर रही होती है और बोलती है कि मैं तुमसे बिल्कुल भी गुस्सा नहीं हूँ, और बोलती है कि तुम अगर होश में नहीं आओगे तो मुझे फ्यूचर में कौन प्रोटेक्ट करेगा, और बताती है कि मैं शुरू से तुम्हें ही पसंद करते हुए आ रही हूँ, और कहती है कि अगर तुम होश में नहीं आए तो मैं तुमसे डिवोर्स लेकर किसी और से शादी कर लूँगी, इसलिए प्लीज़ तुम होश में आ जाओ। लेकिन हान होश में नहीं आ रहा था, इसलिए वह बोलती है कि मैं बैक कर रही हूँ और प्लीज़ अपनी आंखें खोलो और मैं कभी भी तुमसे डिवोर्स की बात नहीं करूँगी। और जब ही हान अपनी आंखें खोलता है और बोलता है कि तुम सच बोल रही हो, तुम पक्का मुझसे डिवोर्स नहीं लोगी, और जैना हाँ बोलती है और फाइनली दोनों एक हो गए थे और इसी के साथ इस स्टोरी की हैप्पी एंडिंग होती है। So thank you so much guys for watching this video. बाकी आपको स्टोरी कैसी लगी please let me know in the comment section, and जब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।